हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रह सकता है, कौन से स्टॉक्स मूव कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Angel Broking, Upstox, Alice Blue, Edelweiss में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिलते हैं। अगर हमारे लिंक से आप किसी भी ब्रोकिंग में डीमैट अकाउंट ओपन करवाते हो तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको अपने प्रीमियम telegram channel में ऐड कर लेंगे। अभी आज का मार्केट हमने देखा, दो दिन से एक्चुअल में मार्केट कुछ ज़्यादा मोमेंटम है नहीं, लास्ट वाले टाइम पे मार्केट मूव कर दे रहा है। तो अगर हम यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे आए और निफ्टी को थोड़ा सा ऑब्जर्व करने की कोशिश करें तो हाँ, एक चीज़ समझ में आ रहा है कि स्लो ही चाहे बट मार्केट जो है ऊपर निकल रहा है। एक आपको मैंने यहाँ पर दिखाया था कि यहाँ पे भाई बॉडी देखो छोटे छोटे तीन दिन से, बट यहाँ पे एक रेंज बना था, है ना, निफ्टी में एक रेंज था, इस रेंज के अंदर मार्केट जो है वो सस्टेन कर रहा था। अभी इस रेंज का आपको ब्रेकआउट होता हुआ मिल गया है, जिस रेंज में कंसोलिडेशन था एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आठ दिन का रेंज था ये। सात आठ दिन के बाद इसमें ब्रेकआउट हुआ है, तो एक अच्छा खासा तेज़ी हमें देखने को मिल सकता है। तीन दिन से पीछे आप देख रहे हो बॉडी बहुत छोटी छोटी है कैंडल्स की, और गैप अप ओपनिंग कर करके ये ऊपर जा रहा है। कल भी हो सकता है ये गैप अप ओपनिंग करने के लिए ट्राई करे और गैप अप ओपनिंग हो, बट यहाँ पे रेंज का ब्रेकआउट हुआ है तो थोड़ा सा एक रीटेस्ट अगर मिलता है, रीटेस्ट करने के बाद या फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद, क्योंकि अगर मैं यहाँ से मेज़र भी करूँ तो स्लो एंड स्टडी तीन दिन में ही मार्केट ने जो है अप्रॉक्स अप्रॉक्स 500 पॉइंट का मूव दिखा दिया है। निफ्टी 500 पॉइंट मूव कर दिया है सिर्फ तीन दिनों में स्लो स्लो करके। तो अगर ये ब्रेकआउट देना है, इसको ऊपर सस्टेन करना है इस लेवल्स के ऊपर, तो थोड़ा सा मुझे लग रहा है एक करेक्शन आना चाहिए, मतलब एक रिटेस्ट आना चाहिए पचास साठ सौ पॉइंट का, और उसके बाद फिर मार्केट कंटिन्यू करना चाहिए, सौ सौ पॉइंट का मिनिमम रिट्रेसमेंट होना चाहिए। अभी हमारे पास ऊपर जो नेक्स्ट लेवल आएगा वो सीधा फिर 640 का निकल जाएगा और उसके बाद सीधा 780 के आसपास का निकल जाएगा। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम आएंगे, हम क्या करने वाले हैं कल, कल हम बाइंग करने वाले हैं और 520 के अबव सीधा हम बाइंग करेंगे। कल 520 के अबव बाइंग करने वाले हैं और सेलिंग का हमारा जो सिनेरियो रहेगा वो वही सेम सिनेरियो, थोड़ा सा इसको मैं एडजस्ट कर लूँगा सेलिंग करने के लिए। सेलिंग का जो हमारा सिनेरियो, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ एक बार, ये जो रेंज हमने लगा रखा है, हाँ यहाँ से सेलिंग का जो हमारा सिनेरियो रहने वाला है वो 440 के नीचे हम ट्राई करने वाले हैं सेलिंग। इसके बीच में हम कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ वेट करेंगे अगर मार्केट इस रेंज में रहता है। रेंज थोड़ा बड़ा जरूर है, चाहे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आप देखोगे, बट अगर गैप अप ओपनिंग दे रहा है या ओपन हो रहा है फ्लैट और फ्लैट होकर ऊपर जा रहा है तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें मिल सकता है। लेकिन अब एक चीज़ समझिए, मान लीजिए यहाँ पे फ्लैट ओपन हुआ, ओपन होकर ऊपर जा रहा है, तो हम एक बाइंग साइड का प्लान कर सकते हैं। बट अगर मार्केट बड़ा गैप अप ओपनिंग दे दिया, अगर बड़ा गैप अप यहाँ पे यहाँ पे 600 के आसपास या 560 के आसपास यहाँ पे कहीं बड़ा गैप अप ओपनिंग देता है तो हम price action का बिल्ड करना, price action को जरूर चेक करेंगे। हो सकता है मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाए, ऊपर जाके ओवर बोट हो गया है या फिर बहुत अच्छा खासा बाइंग आया है नीचे के लेवल से, एक सिंगल सिंगल ही एक कैंडल बनाए, सिंगल रेड कैंडल में एक बेरिश कैंडल में सेलिंग आ सकता है। तो वही मैं कहूँगा, अगर फ्लैट ओपन करके ये ऊपर जा रहा है फिर तो वेल एंड गुड है, बट वेल एंड गुड है। बट अगर बड़ा गैप अप दे रहा है तो एक सिंगल रेड कैंडल भी अगर बनता है, सिंगल एक सिनेरियो बनता है बेरिश कैंडल का, तो फिर एक सेलिंग आ सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और सेम वही गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है तो सेलिंग में कंटिन्यूशन में जा सकता है, तो इन चीज़ों का ध्यान रख के आप थोड़ा सा ट्रेड कीजिएगा कल के डे पे, राइट। बात करेंगे बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में भी सेम ऐसे ही सिनेरियो है, आज सारा दिन मोमेंटम रहा नहीं ज़्यादा, एक बॉक्स में रहा। मैं रिमूव कर दूंगा ऑल ड्राइंग और यहाँ पे मैं सीधा वन डे के टाइम फ्रेम पे आऊँगा। वन डे के टाइम फ्रेम पे हम इसको अगर ऑब्जर्व करें तो अच्छा खासा अब मोमेंटम होने वाला है। यहाँ पे हम डिस्कशन कर रहे थे कि मार्केट ऊपर से नीचे आया, कंसोलिडेट ऊपर गया है, ऊपर आने के बाद फिर से एक price action बना के ऊपर निकल रहा है। ये स्विंग हमारे लिए बहुत स्ट्रांग है। अगर मार्केट ये स्विंग को ब्रेक कर रहा है तो एक बड़ा टारगेट हमें आने वाले दिनों में मिलेगा। ये मैं अप्रॉक्स अप्रॉक्स रोज के वीडियो में यही बता रहा हूँ आपको डेली टाइम फ्रेम में। और सेम वही गैप अप ओपनिंग है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ये कितने पॉइंट का मूव कर दिया है इस लोअर लेवल से, इस लोअर लेवल से थ्री डेज में चौदह सौ पॉइंट, फोर्टीन हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम दे दिया और तीनों ही बुलिश कैंडल हमें देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे भी हो सकता है एक थोड़ा बहुत बेरिश सिनेरियो बनाए, या फिर ये एक दिन और ऊपर जाने के बाद 36,600 के आसपास के रेंजों से, इस रेंज से एक सेलिंग यहाँ पर देखने को मिले, क्योंकि ये भी रेंज एक स्ट्रॉन्ग रेंज है 682 लेके 690 से के लेवल से ये सारा एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई एरिया बन सकता है। इवन मैं इसको क्या करूँगा ना, मैं इसको एक सप्लाई एरिया ही दूंगा। यहाँ पे मैं एक सप्लाई एरिया मार्क करूँगा इस रेंज से, इस तरह से, है ना। हो सकता है कल हमें, कल परसों दो दिन के बाद मार्केट इस रेंज के आसपास के आने के बाद एक नेगेटिव सिनेरियो शो करे। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आएंगे और हम कहाँ पे बाइंग करने वाले हैं कल। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो रहा है और फ्लैट ओपन हो के अगर ये क्रॉस कर रहा है ये लेवल जो कि है फोर हंड्रेड ट्वेंटी का या थ्री या थ्री फिफ्टी का लेवल भी वर्क अच्छा कर सकता है, बट मैं 400 के ऊपर ही प्लान करूंगा, उससे पहले मैं प्लान करने वाला हूँ नहीं। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आ गया हूँ और 400 पे मैं लेवल लगा दूंगा। हाँ, 411, 410 के ऊपर अगर निकल रहा है मार्केट तो अच्छा खासा बाइंग का हमें अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है। और वहीं अगर हम सेलिंग की बात करें तो सेलिंग को हम थोड़ा सा यहाँ पे रखेंगे। अगर नीचे के लेवल पे ये ब्रेक कर रहा है, नीचे के लेवल से अगर 36,200 का ब्रेक कर रहा है मार्केट, तो सेलिंग का सिनेरियो भी हमें देखने को मिल सकता है। ये हमारा रहेगा। सेम जो हमने निफ्टी में डिस्कशन किया वही करेंगे। अगर गैप अप ओपनिंग हो रहा है तो हम वेट करेंगे कि गैप अप होके ये कहाँ तक जा रहा है, क्या ये 600 के आसपास जा रहा है। अगर यहाँ पे आता है और यहाँ पे एक नेगेटिव सिनेरियो बनाता है तो सेलिंग का सिनेरियो हमें मिल जाएगा। तो हम देखें क्योंकि ये पूरा का पूरा एरिया जो है हमारे लिए एक सप्लाई जोन की तरह वर्क करने वाला है, राइट। और गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है तो भी थोड़ा सा कंटिन्यूशन में जा सकता है, क्योंकि जो भी यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जो बाइंग किए हैं वो फटाफट से हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग करें। और प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सेल करना पड़ेगा बायर्स को। सेल करेंगे तो मार्केट नीचे जाने के सिनेरियो में हो सकता है। तो ये हमारा रहेगा निफ्टी एंड बैंक निफ्टी का एनालिसिस। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं टाटा स्टील के बारे में। टाटा स्टील को अगर हम देखेंगे तो टाटा स्टील में एकदम मस्त कंसोलिडेशन हुआ है और टाटा स्टील जिस तरफ भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दिया कल हम उस तरफ ही ट्रेड करने वाले हैं। यहाँ पे मैं कंसोलिडेशन पे मैं मार्किंग कर दे रहा हूँ, जिस तरफ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है कल थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का लेवल नीचे है और ये थर्टीन हंड्रेड पे ही लगाए थे, थर्टीन हंड्रेड का लेवल नीचे है और ऊपर है थर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल। जहाँ भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो रहा है हम वहाँ पे टाटा स्टील में ट्रेड करने वाले हैं। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा भारती एयरटेल, वो मेरे नज़र में है और भारती एयरटेल में आज अच्छा खासा हमारा टारगेट हिट किया सेवन सिक्सटी एट का और फिर गिरावट आ गया है। गिरावट आने के बाद यहाँ पर देखिए अब क्या कर रहा है, यहाँ पे दो सिनेरियो हो सकते हैं। यहाँ पे भी कंसोलिडेशन है, कल हम बाइंग करने के लिए तैयार हो सकते हैं अगर ये एक बार सेवन फिफ्टी वन का लेवल ब्रेकआउट कर रहा है। सेम हम सेलिंग करने के लिए भी तैयार हो सकते हैं अगर ये एक बार जो लेवल है इसका ये सेवन फोर फोर का लेवल ब्रेकडाउन कर रहा है, सेवन फोर फोर का लेवल ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम सेलिंग के लिए तैयार कर सकते हैं। ये दो हमारे पास सिनेरियो रहने वाले हैं भारती एयरटेल में। बाकी के लेवल्स मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पे रख के कोई फ़ायदा है नहीं इन लोगों को, तो बाकी के लेवल्स मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, राइट। ये हमारे दो स्टॉक्स कल के लिए हो गए, दोनों पे आप नज़र रखिएगा। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.